वाहरे यूपी पुलिस ये दारू का ठेका है जनाब और ठीक इसके सामने सीना ताने खड़ी है हमारी यूपी पुलिस वही यूपी पुलिस जिसकी दहशत बदमाशों और गुंडों की बीच जग जाहिर है लेकिन रुकिये रुकिये यूपी पुलिस तो पीछे खड़ी है अंगरेजी शराब की दुकान पर तो ये एक अपराधी है मूँ घुमाए तस्वीर भी खिचा रहा है और ठीक अपराधी के पीछे खड़ा यूपी पुलिस का सिपाही अपराधी को पेशी पढ़ ले जाने कि एक अपराधी को पुलिस वाला रस्ती से बांद कर पेशी के लिए पोट ले जा रहा है तभी बगल में शराब के दुकान देखकर अपराधी के मन में लड़ू फूटने लगता है और वो पेशी से पहले शराब पीने के लिए दुकान पर चला जाता है पेशी पर ले जा पुलिस वाला भी दरिया दिल निकलता है और अपराधी की इच्छाब पूरी करने के लिए उसे शराब की दुकान पर ले जाता है अपराधी शराब की दुकान पर खड़े होकर शराब खरीता हुआ दिख भी रहा है बता दें कि जो सिपाहे तस्वीर में नजर आ रहा है वो पियाडी का कर्मचारी है इस तस्वीर को ममततर पाठी नाम की यूजर ने अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर दिया और क्याप्शन में लिखा है अपराधियों के अध्यान रखने वाली मित्र पुलिस किसी राज्य में नहीं मिलेगी पेशी पर आये अपराधी को प मिल बैठेंगे दोयार इस तस्वीर के पोस्ट होते ही सोशल मीडिया पर ये तेजी से वारल हो गया लोग इस तस्वीर पर तरह तरह के कमेंट कर रही हैं एक यूजर ने ये भी लिखा विकास के कार में बाधाना बने कुरोना काल भूल गए जब दूद लेने पर चालान और दारू लेने पर सुरक्षा मिल रही थी वहीं दूसरे यूजर ने लिखा पेश आया यूपिय पुलिस का मानविय चेहरा एक अन्य यूजर ये भी लिखते हैं कि राम राज में कुछ भी हो सकता है यही अच्छे दिन है बाबा के आज सोशल मीडिया में जन्पद हमीरपुर का एक फोटो वाइरल हो रहा है जिसमें मुल्जिम ड्यूटी को ले जाते वक्त एक पियाडी का जवान मुल्जिम को शराब दिलवाता हुआ दिखाई दे रहा है इस फोटो का संग्यान लेते हुए ततकाल उस पियाडी के जवान के विरुद कारवाई करने के लिए उनके संबंधित अधिकारी को पत्राचार कर दिया गया है और इस प्रकरण में जो भी पुलिस कर्मी दोशी है उनके विरुद भी प्रारंभिक जांच की जा रही है हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकेन दबा लीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मुद् है